दोस्तों, मैंने आप सभी से एक चीज़ कहा था कि अगर आपके व्हाट्सएप के अंदर कुछ ऐसा सेटिंग है तो समझ लीजिए कि आपका व्हाट्सएप किसी ने कंट्रोल करके रखा है। अगर आपके अंदर ऐसा सेटिंग नहीं है तो आप बिल्कुल एकदम सेफ हो। लेकिन दोस्तों, आज माहौल बदल चुका है, वो लीक्स आ रहे थे, आज फाइनल अपडेट आ चुका है। और अभी जो आप मेरे मोबाइल स्क्रीन पे देख रहे हो, इस वीडियो के अंदर आप साफ-साफ देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप अपने इस व्हाट्सएप को चार और व्हाट्सएप के अंदर यूज कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको बीटा वर्जन में ज्वाइन होना होगा। और अभी आप जो दूसरे फ़ोन में देख रहे हो, ये वाला मैंने ज्वाइन कर रखा है। अगर मैं यहाँ से कोई भी व्हाट्सएप को स्कैन करता हूँ तो स्कैन करने के बाद होगा क्या कि मेरा जो प्राइमरी डिवाइस है, जिससे मैंने किसी वेब ब्राउज़र में जाकर स्कैन किया, तो जो आपका मेन डिवाइस है, जो मेरा मेन डिवाइस है जिसमें मैंने अपना व्हाट्सअप अकाउंट बना के रखा हूँ, वो चाहे ऑनलाइन रहे ऑफलाइन रहे, जिसने मेरा व्हाट्सअप स्कैन किया वो मेरे व्हाट्सअप को यूज कर सकता है। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर ऐसा कुछ है आपके व्हाट्सअप के अंदर तो आपका व्हाट्सअप किसी ने कंट्रोल करके रखा है। तो दोस्तों, अब यहाँ पे जो चेंजेस हो चुका है वो तो लीक आ रहा था, लेकिन अभी जो फाइनल अपडेट है उसमें अब यहाँ पे लिखा हुआ आएगा आपका multi device beta करके, ऐसा कुछ आपको लिखा हुआ आएगा, वहाँ पे ज्वाइन करना होगा। अगर आप multi device beta के अंदर ज्वाइन नहीं हुए हो, फिर भी वहाँ पे ज्वाइनेड लिखा हुआ आ रहा है और उसके नीचे कोई डिवाइस एक्टिव है, तो समझ लीजिए कि आपका कहीं पे पोल खुल रहा है, कोई आपके मैसेजेस को देख रहा है। और अगर आप कुछ इसी तरीके से लेटेस्ट अपडेट से अवेयर रहना चाहते हो, जानना चाहते हो कि ये फीचर क्या काम करता है, तो आप sikhe all in Hindi channel को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो और घंटी को ऑन करना मत भूलना, वरना लेटेस्ट अपडेट ओल्ड हो जाएगा। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना। Take care till then and good bye.